गाईज, इंडिया में opportunities और employment दोनों की ही कमी नहीं है लेकिन फिर भी, आज भी Indian youth employment को लेके सबसे ज़्यादा tension में रहता है यारे, जोब क्यों नहीं मिल बारी? क्या आपने कभी सोचा है? जो companies इंडिया में Indian youth को recruit करती है उसका इसके बारे में क्या ख्याल है पता है? वो ये कहती है कि इंडिया में youth की कमी नहीं है लेकिन skillful, smart, employable youth की बहुत कमी है और जो youth skillful है और smart है उसके लिए job की कमी नहीं है अब इसको थोड़ा मैं story के थूरू समझाने की कोशिश करता हूँ ध्यान से समझेगा जिससे आपको ज़्यादा समझ में आएगा एक बार दो दोस्ते एक का नाम था सतीश, दूसरे का नाम था महेश दोनोंने schooling, college सब साथ में पुरा किया मज़ेगी बात ये थी उनकी same ही company में job लग दे दोनोंने बहुत hard work किया पूरे साल बर साल बर बाद उनका promotion होना था तो जिस दिन promotion था, उस दिन boss आये उन्होंने सतीश को promotion letter देते हुए कहा कि सतीश, तुमारा promotion होता है तो महेश ने पूछा कि sir मेरा तो boss ने कहा कि महेश, I'm sorry तुम्हे promotion नहीं मिल पाएगा, इस साल तो promotion होता है, जरूर सतीश ने buttering कियो कि boss की, और उसको गुसा आ गया उसने सुचा मैं कल से नहीं आऊँगा, वो boss के cabin में गया, और boss को बोलता है कि boss हमें कल से तो नहीं आऊँगा, I'm so sorry तो boss ने कहा कि क्यों नहीं आऊँगे, तो वो कहता है कि boss मैंने बहुत hard work किया पूरे साल बर, लेकि मेरा promotion नहीं हुआ, अब मुझे ऐसा feel होता है कि इस company में सिर्फ buttering करने वालों को प्रमोशन होता है, मतलब वो directly सतीश में blame लगा रहा था कि सतीश ने buttering की है, लेकिन boss तो ये जानता था कि सतीश ने buttering नहीं की है, सतीश ने वाके में hard work किया, वो smart है महेश से smart है, अब इस चीज़ को prove कैसे करें boss ने लगाया दिमाग, इसलिए तो वो boss था उसने दिमाग लगाया, उसने क्या का महेश एक काम करो, मैं तुमें एक task देता हूँ अगर तुमने वो task कर लिया, तो मैं तुमें सतीश से जादा पैसे दूँगा और प्रमोशन भी दूँगा महेश ने गा, ठीक है तो boss ने गा, तुमें एक काम करो अभी जाओ बाहर, तो हमारे इलाके में पता करो कि आम कौन बेशता है, महेश गया आदे गंटे बाद वापस आया और बोलता है कि आम एक्शली पूरे इलाके में हमारे इलाके में थोक के भाव में सिर्फ एक ए आदमी बेशता है तो फिर boss ने गा, महेश एक और काम करो अब जाके पता करके आओ कि वो कितने कितने रुपे किलो में आम बेशता है तो वो गया, वापस आया वापस आके बोलता है कि वो पचास रुपे किलो में आम बेशता है अब बोस ने किया का महेश मैं सेम चीज़ अब मैं सतीश से करवाता हूँ तुम ध्यान से देखना उन्होंने सतीश को बोलता है कि सतीश एक काम करो इस इलाके में जो आम बेजता है उसकी खबर लेकिया हो कि कौन आम बेजता है सतीश गया मार्केट में और वापस आया आदे गंटे बाद और सतीश ने जो कहा महेश उसको देखता रहे गया सतीश ने कहा, boss, यहां पे आम सिर्फ एक की आद में बेजता है, और वो 50 रुपे किलो बेजता है, लेकिन उसके पास total 60-70 किलो आम है, और वो एक साथ अगर हम खरीद ले, वो 40 रुपे किलो में दे देगा, और अगर हमने 40 रुपे किलो में वो 60-70 किलो आम बेज दिये और हमने अगर 50 रुपे किलो में उसे सेल किया तो मैं बहुत प्रॉफिट होगा और आगे आने वाले समय में हम लोग आम में भी अपना हाथ आजमा सकते हैं आम के बिजनस में भी अब आप समझे कि सतीश और महेश में क्या फर्क था आप समझ पा रहे हैं कि smartness और skill का क्या मतलब होता है आज का youth क्या है ना सिर्फ इस philosophy में जादा तर youth इसी philosophy में जीता है कि इतने बे इतना इच मिलेगा जब आप ये सोचते हैं कि इतने बे इतना इच मिलेगा आप उसको 200 रुपे का काम करके दो, आप उसको अपना आदी बनाओ, जब आप उसको अपना आदी बना लोगे, तो आप जिंदगी में, प्रमोशन के लिए, या employment के लिए, टेंचन में कभी नहीं रहोगे, तो अब आपको समझ में आया होगा कि actual में क्या meaning है, क्यों लोग employment क लेके इतना tension में रहते हैं, so guys, मेरी तरफ से मैंने समझाने कोशिश करी है, ऐसे amazing stories के लिए, YouTube पे हमारे चैनल को subscribe कर लीजे, और अगर आप Instagram पे देख रहे हैं, तो मुझे follow करना मत भूलेगा, और इस story को लोगों के साथ share जरूर करेगा, ताकि वो समझें, कि youth और skillful youth में क क्या फरिक है, thank you so much.